ये कहानी मैकलिस्टर फैमिली की है, जो शिकागो में रहते हैं। ये बहुत ही रिच फैमिली है। मैकलिस्टर फैमिली हर साल छुट्टियों में कहीं ना कहीं घूमने जाते हैं। इस बार वो सब पेरिस जा रहे होते हैं। उस फैमिली में पीटर, केट जो के माँ बाप होते हैं और उनके दो बच्चे बज और केवन होते हैं और पीटर के बड़े भाई की फैमिली भी उनके घर आई होती है। अब उनके घर एक पुलिस ऑफिसर सिक्योरिटी पर्पस के लिए आता है, क्योंकि छुट्टियों में सब बाहर जा रहे होते हैं तो अलायंस और दूसरे सेफ्टी मेजर्स की पूछताछ करने के लिए वो पुलिस ऑफिसर इनके घर आया होता है। इस पुलिस ऑफिसर का एक दांत गोल्ड का होता है। अब केविन मैकलिस्टर, जो कि पीटर का छोटा भाई होता है, उससे अपने कजन्स और भाई बहुत प्रेशराइज करते हैं और वो सब उससे अपने सारे काम करवाते हैं। केविन को लगता है कि कोई उससे प्यार नहीं करता और वो चाहता है कि वो सारी छुट्टियां अकेले गुजारे। अब रात में बज केविन और उससे कजन्स को एक स्टोरी सुनाता है कि घर के सामने एक बूढ़ा आदमी है जो बर्फ हटाने के लिए आया है। वो एक साइको किलर है और उसने अपनी फैमिली को मार दिया है और अब रात में वो बर्फ हटाता है। बस इन सबको उस आदमी से दूर रहने का कहता है। यह सुनकर केविन बहुत ज्यादा खौफजदा हो जाता है। अब उनके घर में पिज्जा पार्टी चल रही होती है तो केविन सबसे पूछता है, क्या मेरा पिज्जा आया है? ये नहीं। इसके जवाब में बज उससे कहता है कि तुम्हारा पिज्जा आया तो था, लेकिन मैंने उससे खा लिया है। तो इस पर केविन को बहुत ज्यादा गुस्सा आता है और वो बज को धक्का देता है। इस पर डाइनिंग टेबल पूरी तरह से तबाह हो जाता है, क्योंकि कोक नीचे गिर जाती है और पिज्जा भी खराब हो जाता है और उनके पास पड़े टिकट्स भी खराब होते होते बच जाते हैं। और इस बात पे केविन की पूरी फैमिली उससे नाराज हो जाती है और उसकी मदर उसको पनिशमेंट देती है कि आज तुम ऊपर वाले रूम में अकेले सोओगे और वो ऊपर जाकर बेड पर लेटता है। और अब केविन विश करता है कि काश घर की पूरी फैमिली गायब हो जाए और मैं पूरे घर में अकेला रहूं। अब रात में बहुत तेज तूफान आता है, जिसकी वजह से उनकी बिजली की लाइन में ब्लास्ट होता है और उनके घर के सभी अलार्म्स बंद हो जाते हैं। अब सुबह यह होता है कि उन्होंने फ्लाइट पकड़नी होती है और अलार्म्स बंद होने की वजह से वो सब लेट हो जाते हैं। जब वो उठते हैं तो एयरपोर्ट से लेने वाली गाड़ियां उनके घर के बाहर पहुंच चुकी होती है। सब लोग जल्दी में होते हैं और हर जगह हलचल मची होती है। सब लोग जल्दी जल्दी तैयार होते हैं और सामान गाड़ी में रखते हैं और भागते हुए गाड़ियों में बैठकर एयरपोर्ट चले जाते हैं। और अब एक बहुत बड़ा confusion हो जाता है और केविन घर में ही रह जाता है। और जब वो बाहर गाड़ी में काउंटिंग करे रहे होते हैं तो केविन को दूसरे बच्चे से काउंट कर लिया जाता है। मतलब वो उल्टा खड़ा होता है तो इसे केविन समझ लिया जाता है और वो एयरपोर्ट निकल जाते हैं और जल्दी से फ्लाइट में पहुंच जाते हैं। लेकिन केविन अब पीछे घर में ही रह चुका होता है। केविन जब सोकर उठता है तो घर में कोई नहीं होता। ये देखकर उसको लगता है कि उसने रात में जो विश की थी वो पूरी हो चुकी है और वो अकेला रह गया है और अब वो अकेला बहुत खुश होता है और घर में पार्टी करता है। अब केविन उस बुरे आदमी जिसकी कहानी उसके कजन ने सुनाई थी उससे डरता भी है, लेकिन वो परेशान नहीं होता और अपने फ्रीडम को साथ में एंजॉय कर रहा होता है। अब दो हैरी और मारवी नामी आदमी को दिखाया जाता है जो इलाके के चोर होते हैं और वे बहुत ही ज्यादा बेवकूफ चोर होते हैं। हैरी दरअसल वो ही आदमी होता है जो पुलिस ऑफिसर बनके उन लोगों के घर में गया था और उनसे अलार्म्स का पूछा था जिसका एक दांत सोने का होता है।
असल में वो चोर होता है और पुलिस ऑफिसर बनने का ड्रामा कर रहा होता है। अब क्योंकि वो सब घरों के सिक्योरिटी मेजर्स को अच्छे से जान चुका होता है, तो वो दोनों डिसाइड करते हैं कि वो मैकलिस्टर के घर जाकर चोरी करेंगे, क्योंकि वो इस जगह का सबसे अमीर घर होता है। अब वो मैकलिस्टर के घर के सामने आते हैं। केविन सो रहा होता है। वो फौरन से जाग जाता है और उससे मालूम होता है कि दो आदमी घर के बाहर हैं। वो जल्दी से घर का बल्ब ऑन कर देता है ताकि उन्हें लगे कि घर में सब मौजूद हैं और वो लोग इस वजह से वापस चले जाते हैं। वो चोर अब अपने आप को वेट बेंडर्स बुलाते हैं। अब दूसरी तरफ जब वो फ्लाइट पर होते हैं तो फौरन से केविन की मॉम को ख्याल आते हैं कि केविन तो पीछे ही रह गया और वो बहुत परेशान होते हैं और डिसाइड करती हैं कि पेरिस पहुंचकर वापस जाने का इंतजाम करेंगे ताकि केविन के पास पहुंचाएं। अब जैसे ही वो पेरिस पहुंचते हैं तो उनको पता चलता है कि अगले दो दिन तक सब फ्लाइट्स बुकड हैं। फिर क्रिसमस का टाइम होता है और हर कोई छुट्टियां मनाने जा रहा होता है। अब आगे केविन की मॉम किसी तरह से वापस पहुंचने के मैनेजमेंट कर लेती है और वो अकेला जाने का फैसला करती है और दूसरी फैमिली पेरिस में पीटर के भाई के घर रह रही होती है। अब दरअसल होता ऐसे हैं कि एक पॉल का बैंड होता है और वो भी शिकागो की साइड पर जा रहे होते हैं, तो केविन की मॉम उनको अपील करती है और वो उसको अपने साथ ले जाने के लिए रजामंद हो जाते हैं। अब हैरी और मार्वी को किसी तरह से मालूम हो जाता है कि मैकलिस्टर फैमिली जा चुकी है और उनका बेटा केविन अकेला घर पर है। तो वो फैसला करते हैं कि क्रिसमस ईव पर वो अस घर में जाकर चोरी करेंगे और वो सोचते हैं कि एक बच्चा अकेला है, वो लड़का हमारा क्या ही कर लेगा, हम उसे डराकर आराम से घर में घुस जाएंगे और चोरी कर लेंगे। अब केविन ये सब प्लान किसी तरह से सुन लेता है। वो थोड़ा परेशान होता है और अपने घर वालों को भी मिस करता है। वो अपनी विश को लेकर बहुत पछताता है। अब केविन एक चर्च में जाता है जहां उसको वो बूढ़ा आदमी मिलता है और वो उसे देखकर डर जाता है। लेकिन वो बूढ़ा आदमी उसे कहता है कि मेरे बारे में बहुत सी गलत बातें बनी हैं, मैं किलर नहीं हूं, जबकि मेरे और मेरी बेटे की कुछ लड़ाई हो गई थी और उसकी ग्रैंड डॉटर सामने वाले चर्च में परफॉर्म कर रही होती है। जस्ट बहाने से मैं उसको देखने आता हूं क्योंकि वो अपनी फैमिली को बहुत मिस करता है। और वहां केविन उसको कहता है कि आपको अपनी बेटे के साथ सब सॉर्ट आउट कर लेना चाहिए और उनको मिलकर रहना चाहिए। अब नेक्स्ट सीन में केविन अपने घर पहुंचता है। अब वह यह फैसला करता है कि मुझे अपने घर को इन चारों से प्रोटेक्ट करना होगा, इसीलिए मुझे उनसे लड़ना होगा। और अब वह एक चार्ट में एक बेटर प्लान बनाता है। यह प्लान बहुत ज्यादा भयानक होता है और उस प्लान में उसने बहुत सारे ट्रैप्स कवर किए होते हैं और जहां पर वह चोर आएंगे वहां पर उनको बहुत सारे ट्रैप्स मिलेंगे। अब वह सब हर जगह प्लान के मुताबिक बहुत प्रोफेशनल होकर ट्रैप्स बिछाता है और उनको कहीं पर भी मौका नहीं देता कि वो घर के अंदर आ सके। अब केविन सब कुछ तैयार करके डिनर के पहले प्रे करता है और खाना खाने लग जाता है। अब जैसे ही वो आते हैं तो उनमें से मारवी बेसमेंट के दरवाजे से अंदर आने की कोशिश करता है। वो वहीं नाचे गिर जाता है। फिर कैसी तरह से दरवाजा खोलकर अंदर एंटर होता है। जैसे ही बल्ब की रस्सी खींचता है तो प्लान के मुताबिक एक आयरन उस रस्सी से बंधे हुए आती है और सीधा उसके सर पर लगती है और वो वहीं पड़ा रहता है। अब हैरी को दिखाया जाता है जो कि मैन डोर से अंदर एंटर होने की कोशिश करता है, मगर हैंडल पर लगे हिट रोड से उसका हाथ जल जाता है और वो तड़पने लगता है और स्नो में अपना हाथ घुसा देता है। ये देखकर केविन सेलिब्रेशन करता है। आगे मारवी को दिखाया जाता है जो सीढ़ियों पर ग्रेस लगे होने की वजह से बड़ी मुश्किल से अपने जूते उतारकर ऊपर जाने की कोशिश करता है। तभी नीचे लगी एक सुई उसके पांव में चुभ जाती है और वो उधर ही नीचे गिर जाता है और चीखने लगता है।
अब हैरी एक और डोर से अंदर आने लगता है और जैसे ही डोर खोलता है तो एक फायर लाइटर से उसका सर बुरी तरह से जल जाता है और वो चीख कर बाहर आकर अपना सर स्नो में डाल देता है। उसका सर बहुत ही बुरी तरह से जल चुका होता है। अब वो भाग कर आता है और दरवाजे को लात मारकर खोल देता है और अंदर आकर केविन को कहता है कि मैं अंदर आ चुका हूं और अब तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, जिसके जवाब में केविन उसे उसको पकड़ने का कहता है। अब जैसे ही वो रूम में आता है तो एक ट्रैप से उसका सारा मुंह चिकन फर से भर जाता है। अब मारवी भी अंदर पहुंच जाता है और वो एक दूसरे को देखकर जो कि हैरी को लगता है। अब हैरी भी गिर जाता है। वो दोनों एक दूसरे के ऊपर गिरे होते हैं और केविन सेलिब्रेट करता है। अब मारवी हैरी को कहता है कि तुम्हारा एक दांत भी मिसिंग है, जिस पर वो बहुत गुस्से में आ जाता है और ऊपर जाने लगता है। तभी केविन पुलिस को कॉल करता है और उनको सब सिचुएशन बता देता है। जैसे ही केविन उनको क्रॉस करके जा रहा होता है तो मारवी नीचे से उसकी टांग पकड़ लेता है और हैरी को आने का कहता है, लेकिन हैरी उधर लगी ट्रैप वायर से गिर जाता है और तभी केविन एक स्पाइडर को मारवी की फेस पर फेंक देता है, जिससे वो डर कर उसे छोड़ देता है और उसकी चीख की आवाज पूरे घर में गूंजती है। अब वो स्पाइडर को फेंकता है, लेकिन वो हैरी की पेट पर आकर गिर जाता है, जिस वजह से वो उस पर निशाना लगाता है, जो कि स्पाइडर को तो नहीं लगता लेकिन हैरी के पेट पर लग जाता है। अब केविन ऊपर रोप की मदद से ट्री हाउस में जाकर गिरता है और वो उन दोनों को उसका पीछा करने का चैलेंज करता है, जिस पर उनको एक और आइडिया आता है और उसकी वायर्स की मदद से ट्री हाउस की तरफ आने लगते हैं। अब जैसे ही वो दरमियान में पहुंच जाते हैं तो केविन उस रॉप को काट देता है, जिससे वो दोनों सीधा दीवार में जाकर गिरते हैं। अब केविन भागते हुए बेसमेंट में जाता है, जिस पर वो दोनों भी उसके पीछे आ जाते हैं, लेकिन इस पर उनका स्टूपिड दिमाग काम करने लग जाता है और वो सही मौके पर उनके सामने आकर उससे पकड़ लेते हैं और उसको एक डोर हैंगर पर लटका देते हैं और उससे डराने लग जाते हैं। लेकिन तभी मिस्टर मार्ले वहां आ जाता है और उनके सर पर स्नो ट्रेवल मार देता है, जिससे वो बेहोश होकर गिर जाते हैं और केविन को बचा लेता है। अब वहां पुलिस आ जाती है और अन्य दोनों चोरों को पकड़ लेती है। अब नेक्स्ट सीन में केविन क्रिसमस की तैयारी करके बैठा होता है और उस सड़ भी होते हैं क्योंकि उसकी फैमिली उसके साथ नहीं होती। अब सुबह हो जाती है और क्रिसमस डे होता है और वो उठकर डोर से बाहर देखता है तो शो फॉल हो रही होती है और वो परेशान होकर वापस अपने रूम में आ जाता है। तभी उसे नीचे कुछ आवाज सुनाई देती है। जैसे ही वो देखने के लिए नीचे जाता है तो उसकी मॉम आ चुकी होती है, जिस पर वो पहले थोड़ा मुंह तो बनाता है लेकिन फिर अपनी मॉम के गले लग जाता है। केविन अपनी मॉम से बाकी सब लोगों का पूछता है, जिस पर उसकी मॉम उसे कहती है कि वो सब नहीं पहुंच सके। वो ये बात कर ही रहे होते हैं कि डोर खुलता है और वो सब लोग उधर पहुंच जाते हैं। अब वो खुशी खुशी एक दूसरे को मिल रहे होते हैं और मेरी क्रिसमस बोलते हैं। अब केविन की मॉम उसके डैड से पूछते हैं कि आप लोग कैसे पहुंचे, जिसके जवाब में वो कहता है कि हमने वो मॉर्निंग फ्लाइट ले ली और हम आ गए। अब केविन विंडो में देखता है तो मिस्टर मार्ली की फैमिली भी उनको गले लगा रही होती है और वो सब इकट्ठे होकर अपने घर में रहने लगते हैं। तब मिस्टर मार्ली केविन को देखकर हैंडशेक करते हैं। तभी केविन को बज की आवाज सुनाई देती है। केविन, तुमने मेरे कमरे का क्या हल कर दिया? और यहां ये मूवी एंड हो जाती है।